Aloe vera सदियों से एक लोकप्रिय औषधीय पौधा रहा है जो कई तरह से हमारे जीवन में प्रयोग होता ही है। एलोवेरा के फायदे इतने सारे हैं कि आप जानकर हैरान हो जाएंगे। यह त्वचा की बीमारियों से लेकर सूजन, चोट का इलाज करता है और साथ ही यह हमारी ओरल हेल्थ और आंतों के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर इसकी पॉपुलैरिटी की बात करें तो यह जग जाहिर ही है कि एलोवेरा ने हाल ही में सौंदर्य की दुनिया में भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है। यह सनबर्न, त्वचा के दाग धब्बों से लेकर लाल चकत्तों, सुस्त त्वचा या शुष्क फ्रिजी बाल हो, आपकी त्वचा और बालों की हर एक समस्या का समाधान करने में आपकी मदद करेगा। आपको शायद यह न पता हो कि एलोवेरा जेल और एलोवेरा जूस मुहासे से लड़ने में भी मदद करता है। इसके साथ साथ एलोवेरा का प्रयोग आपके चेहरे के काले धब्बों और झुर्रियों को कम करने में भी किया जाता है। एलोवेरा को वंडर प्लांट के नाम से भी जाना जाता है, जो एक छोटे स्टेम झाड़ी जैसा पौधा होता है। एलो एक जीन है जिसमें 500 से ज्यादा प्रजातियां स्पीसीज होती हैं। एलोवेरा लिलियासी फैमिली का एक कैक्टस रूपी पौधा है। यद्यपि आजकल एलोवेरा के पौधे घर घर में उगाए जाते हैं और दुनिया भर में उपयोग किए जाते हैं, पर पहले ये पौधे केवल उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल और दक्षिणी अफ्रीका, हिंद महासागर के द्वीपों में पाए जाते थे। एलोवेरा का पौधा एक रसीला पौधा होता है, जिसका मतलब है कि यह बिना पानी के भी गर्मियों के गर्म मौसम में बढ़ने के लिए अनुकूलित होता है, क्योंकि इसकी पत्तियां इतनी ज्यादा स्टोर कर सकती हैं कि बिना पानी के भी यह काफी समय तक रह सकता है। एलोवेरा इतना गुणकारी होता है कि आपकी स्किन के जल जाने पर अगर आप एलोवेरा जूस लगाते हैं तो यह सिल्वर सल्फाडियाजिन के मुकाबले तीन दिन पहले जली हुई स्किन का इलाज कर सकता है। एलोवेरा जेल में बारह ऐसे प्राकृतिक पदार्थ होते हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट के किसी भी प्रकार की जलन को कम कर सकते हैं। यह वास्तव में दुनिया भर में इस्तेमाल होने वाले सबसे लोकप्रिय औषधीय पौधों में से एक है। आपको एलोवेरा कॉस्मेटिक्स और हेल्थ ड्रिंक से दवा और खाद्य पदार्थों तक हर जगह मिल जाएगा। एलोवेरा के पौधे के पत्तों का आमतौर पर दो तरीके से उपयोग किया जाता है। एलोवेरा जेल, यह एलोवेरा की पत्तियों के भीतरी भाग में पाया जाने वाला पतला जेली जैसी पदार्थ होता है। एलोवेरा लेटेक्स, यह एक सैप की तरह तरल पदार्थ है जो पौधे की त्वचा के नीचे से आता है। यह पीले रंग का होता है। एलोवेरा के अज्वलनशील गुण के कारण ही इसका उपयोग कई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में किया जाता है। एलोवेरा में पचहत्तर पोषक तत्व, बीस खनिज, बारह विटामिन, अठारह एमिनो एसिड और दो सौ सक्रिय एंजाइम होते हैं। इसमें विटामिन ए, बी एक, बी दो, बी छह और बी बारह, विटामिन सी और ई, फोलिक।
एसिड और नियासिन भी शामिल हैं। इसके साथ साथ कुछ मिनरल्स जैसे कॉपर, आयरन, सोडियम, कैल्शियम, जस्ता, जिंक, पोटेशियम, क्रोमियम, मैग्नीशियम और मैंगनीज भी पाए जाते हैं। खासकर ठंडे दिनों में आपको अपने इम्यून सिस्टम का विशेष ध्यान रखना चाहिए। एलोवेरा के पॉलीसैकेराइड्स में इम्यूनोमॉड्यूलेटरी और ट्यूमर को रोकने के गुण होते हैं। दूसरे शब्दों में कहे तो एलोवेरा जेल इम्यून सिस्टम को ट्रैक पर वापस लाने में मदद करता है और एक साथ कैंसर ट्यूमर को नष्ट कर सकता है। एलोवेरा न केवल इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, बल्कि यह तंत्रिकाओं को भी मजबूत करता है ताकि तनाव से बेहतर ढंग से मुकाबला किया जा सके। जब हम बहुत अधिक भोजन खा लेते हैं तो कई बार हमें असुविधा का सामना करना पड़ जाता है। ऐसे में एलोवेरा बहुत मदद करता है। एलोवेरा के नियमित उपयोग से शरीर के पाचन तंत्र को साफ करने में मदद मिलती है। साफ और शुद्ध एलोवेरा जेल और जूस पीने से आंतों में सुधार आता है। एलोवेरा के जूस में प्राकृतिक और डिटॉक्सीफाइंग क्षमता होती है, इसलिए इसके नियमित सेवन से आपकी आंतों में सुधार आता है। एक रिपोर्ट के अनुसार aloe vera curative syndrome, gastric ulcer, Crohn रोग और अन्य पाचन विकारों से मुक्ति में मदद करता है। यह यह आपके ब्लड को भी साफ करता है। एलोवेरा त्वचा रोगों से लड़ने में आपकी मदद करता है, फिर चाहे वे मुंहासे, एक्जिमा, डर्माटाइटिस या सोराइसिस हो। एलोवेरा त्वचा को ठीक करता है। एलोवेरा का जूस ठंडा होता है, जो हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और त्वचा को जलन और बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। स्किन रोगों के लिए डॉक्टर्स एलोवेरा जूस पीने की सलाह देते हैं और साथ ही साथ इन्फेक्टेड जगह पर इसे लगाने की सलाह भी दी जाती है। एलोवेरा जेल में बारह प्राकृतिक पदार्थ होते हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट्स के हमारे घाव भरने के काम आते हैं। इसके लिए जरूरी है कि आप अपने घर में एलोवेरा को पौधा या एलोवेरा का जूस हर समय रखें, क्योंकि चोट कभी भी लग सकती है। चोट पर एलोवेरा लगाएं। जब एलोवेरा सूखता है तो यह ऊतक को एक साथ खींचता है और इस तरह से घाव बंद कर देता है और इसे बैक्टीरिया से मुक्त रखता है। वैसे एलोवेरा मुंह और मसूड़ों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर आपके जोड़ों में परेशानी है तो यह काफी गंभीर समस्या हो सकती है और यह आपके चलने फिरने में बाधा डाल सकती है। एलोवेरा जेल जोड़ों के दर्द को कम करता है और मांसपेशी गतिशीलता को बढ़ाता है। रूमेटिज्म और आर्टीरियोस्क्लेरोसिस दोनों ही बीमारियां दिल के दौरे या स्ट्रोक का कारण बन सकती हैं। एलोवेरा रक्त में अधिक ऑक्सीजन परिवहन करने में सक्षम बनाता है और दिल के दौरे और स्ट्रोक को कम करता है। यह हाई ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। यदि आप नियमित रूप से एलोवेरा का रुपये पीते हैं तो आप बीमारी को समय से रोक या कम कर सकते हैं। एलोवेरा आजकल हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि यह त्वचा के लिए एक अद्भुत दवा है। एलोवेरा आपकी रूखी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, पोषण देता है और नई त्वचा सेल्स के पुनर्जन्म को तेज करता है। आज हर कोई जवान दिखना चाहता है। एलोवेरा आपकी स्किन को फ्रेश और जवान रखने में भी बहुत मदद करता है। एलोवेरा जेल में दांतों के रोगाणुओं से लड़ने की ताकत होती है। एलो लेटेक्स में एंथ्राक्विनोन यौगिक होते हैं, प्राकृतिक रूप से दांतों की परेशानियों को कम करते हैं और दूर करते हैं। कब्ज के इलाज के लिए एलोवेरा का इस्तेमाल किया जाता है। एलो लेटेक्स के 50 से 200 मिलीग्राम के खुराक आमतौर पर 10 दिनों तक एक बार तरल या कैप्सूल रूप में लिया जाए तो कब्ज की शिकायत दूर हो जाती है। एलोवेरा एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है जो अपने साथ बहुत से लाभों का एक खजाना लाता है। इसका आनंद लेने का सबसे अच्छा तरीका, इसे अपने रसोई घर, बगीचे या बेलकॉनी में उगाएं। एलोवेरा के पौधे की देखभाल करने में बहुत कम समय लगता है, लेकिन उसके बदले में आपको बहुत से लाभ मिलते हैं। तो आगे बढ़ें और आज ही अपनी हेल्थ को सुधारें।